हाय हेलो जी, कैसे हैं आप सभी दोस्तों। इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं कि सीटों का जो रिकैलकुलेशन है छठे चरण के बाद प्राथमिक स्तर पर, वो काफ़ी ज़ोर तोड़ से चल रही है, काफ़ी तेज़ प्रक्रिया से चल रही है। इसी से रिलेटेड एक न्यूज़ है सातवां चरण से संबंधित, जो काफ़ी खास मायने रखती है और एक एक करके सभी जिलों वार से ये न्यूज़ आ रही है। मैं आपको अपडेट करूंगा इसी चैनल के माध्यम से, वीडियो के द्वारा। आप भल आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। लगातार यहाँ आपको शिक्षा विभाग और नौकरी की वैकेंसी से जुड़ी तमाम जानकारियाँ मिलती रहती है। यहाँ स्क्रीन पे देख सकते हैं, शिक्षक नियोजन नियोजन इकाईवार विभाग को भेजी गई रिपोर्ट। जिले के प्राथमिक एवं मध्य विद्यालय को तीन हज़ार नौ सौ सतासी शिक्षकों की है ज़रूरत। ठीक इसी तरह आपके ज़िले से भी इसी तरह के सिमिलरली खबर आपको मिलेंगे। अगर आप अपने लोकल अखबारों को या वहाँ के वेब पोर्टल को खंगालिएगा तो ज़रूर कुछ न कुछ आपको ऐसी न्यूज़ मिलेगी। ये आपका न्यूज़ है मुजफ्फरपुर से। और विद्यालयों में एक चालीस का शिक्षक छात्र अनुपात दुरुस्त करने की तैयारी है कि चालीस छात्रों पर एक शिक्षक अनिवार्य हो। छठे चरण में तीन नियोजन इकाइयों की मेधा सूची तैयार है। और डिटेल्स की बात करें तो तीन हज़ार नौ सौ सतासी शिक्षकों की है ज़रूरत जिले के प्राथमिक और मध्य विद्यालयों को। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि सातवें चरण के शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया में जिले के प्रारंभिक यानी प्राइमरी और मध्य विद्यालयों में तीन हज़ार नौ सौ सतासी शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। ठीक है, और जिले से राज्य कार्यालय को रिपोर्ट भेज दी गई है। विभाग की ओर से सातवें चरण में एक अनुपात चालीस यानी एक रेशियो चालीस का शिक्षक अनुपात दुरुस्त करने की तैयारी है। और विभाग तीन मानकों पर रिक्ति की गणना करने का निर्देश दिया था। इसमें मार्च 2022 तक की रिटायरमेंट और छठवें चरण के शेष सीटों के साथ ही शिक्षक छात्र अनुपात के आधार पर भी गणना की गई। इस साल मार्च में छठे चरण के अंतर्गत तीन हज़ार से अधिक शिक्षकों की नियुक्ति की गई है। अब सातवें चरण के लिए जिले से तीन हज़ार नौ सौ सतासी रिक्ति भेजी गई है। नियोजन इकाईवार सीटों की बात करें तो नियोजन इकाईवार सीटों की गणना के बाद विभाग ने रिक्ति भेजी है। अब जिले के अधिकारियों को मुख्यालय का निर्देश का इंतजार है। जुलाई के अंतिम हफ्ते में प्रक्रिया शुरू होने की उम्मीद है, क्योंकि लगभग सभी जिले इस तरह से अपना डाटा करेक्ट करके और कलेक्ट करके विभाग को भेज रहे हैं। विभागीय अधिकारियों की माने तो सातवें चरण की नियुक्ति प्रक्रिया जुलाई के अंतिम हफ्ते में शुरू हो सकती है। विभाग के स्तर पर नियोजन प्रक्रिया को लेकर तेजी से काम चल रहा है। जल्द ही नियोजन इकाईवार रोस्टर तैयार कर लिया जाएगा। नियुक्ति की प्रक्रिया किस तरह पूरी की जाएगी और शेड्यूल क्या होगा, इस पर मुख्यालय से निर्देश मिलने के बाद तैयारी शुरू होगी। और जैसे नियुक्ति की प्रक्रिया क्या होगी, शेड्यूल का स्तर क्या होगा, इससे संबंधित न्यूज मिलता है तो आपसे जरूर साझा करूंगा। छठवें चरण की बात करें तो छठे चरण में तीन नियोजन इकाइयों की मेधा सूची तैयार है। विभाग के निर्देश पर छठवें चरण की नियोजन प्रक्रिया में अब तक काउंसलिंग नहीं कराने वाली तीन पंचायत नियोजन इकाइयों में काउंसलिंग की तैयारी पूरी कर ली गई है। तीनों नियोजन इकाइयाँ औराई प्रखंड की है। सोमवार को एनआईसी के वेब पोर्टल पर मेधा सूची अपलोड की जानी है। विभाग कर्मियों ने बताया कि नियोजन कोषांग को अनुमोदित मेधा सूची मिल गई है। इंटरनेट बंद होने के कारण पोर्टल पर अपलोड नहीं किया जा सका। मंगलवार को स्थिति समान रही तो मेधा सूची पोर्टल पर अपलोड कर दी जाएगी। जुलाई में काउंसलिंग होनी है। प्रखंड मुख्यालय स्तर पर भी केंद्र बनाया जाएगा और औराई प्रखंड के रक्त औराई प्रखंड के रक्तधारा पश्चिम से में वन भाग माँ में आठ एवं बलूरा में सामान्य उर्दू की नौ सीटों पर नियुक्ति के लिए काउंसलिंग की जानी है। तो दोस्तों, हमारा जो मेन खबर था वो हमारा खबर थी कि जिले के प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालयों को तीन हज़ार नौ सौ सतासी शिक्षकों की है ज़रूरत। जो भी मुजफ्फरपुर से हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। जैसे जैसे सभी जिलों का अपडेट्स मिलता है वैसे वैसे आपसे ज़रूर साझा करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। इसी उम्मीद के साथ कि आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दिए होंगे। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें क्योंकि आपका सपोर्ट जो मिलता है हमारा हौसला अफजाई करता है और हम वीडियो बनाने के लिए तत्पर रहते हैं। धन्यवाद।